मस्जिद विवाद पर कल होगी सुनवाई। तो सुनवाई के लिहाज से जो दिन है शुक्रवार का काफी अहम रहने वाला है संभल हिंसा से जुड़ा हुआ। तो हरिहर मंदिर होने के दावे पर कल अहम सुनवाई है। तो न्यायालय के चारों तरफ पुलिस का पहरा है। 24 नवंबर को सर्वे के दौरान भड़की थी हिंसा। तो संभल के चंदौसी न्यायालय में ये सुनवाई होगी। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे। तो देखिए यहीं से ये पूरा विवाद जो है वो शुरू हुआ था। हरिहर मंदिर होने के दावे पर कल अहम सुनवाई है। न्यायालय के चारों तरफ पुलिस का जो पहरा है, पुलिस की जो मौजूदगी है वो वहां पर बढ़ाई गई है ताकि दोबारा संभल में जो स्थिति है वो इस तरह की देखने को ना मिले। तो आपको बता दें कि हिंदू पक्ष की तरफ से यहाँ मंदिर होने का दावा किया गया था, जिसमें कई चीजों का हवाला देते हुए ये जो दावा है वो यहाँ पर किया है। तो न्यायालय के चारों तरफ पुलिस का पहरा देखने को मिलेगा। कल हरिहर मंदिर होने के दावे पर कल अहम सुनवाई होनी है। तो न्यायालय के चारों तरफ पुलिस का पहरा है। 24 नवंबर को सर्वे के दौरान हिंसा भड़की थी। दंगाइयों ने खूब जमकर उत्पात मचाया था। लोगों को भी हाथ पर चोटें आई थी, कई जानें भी यहाँ पर जा चुकी है। तो अब तक चार लोगों की इसमें मौत हो चुकी है। तो 24 नवंबर को संभल के संभल में ये हिंसा भड़की थी। संभल के चंदौसी न्यायालय में अब इस पूरे मामले पर सुनवाई होनी है। तो सुनवाई के दौरान क्या कुछ यहाँ पर रहेगा, क्या कुछ पक्ष और दलीलें रखी जाएंगी, ये देखने वाली बात रहेगी। यही से पूरी हिंसा भड़की थी।
संभल की Shahi Jama Masjid के पास हिंसा भड़की थी, जिसमें पत्थरबाजी हुई, लाठीचार्ज हुआ, यहां तक कि गोलीबारी भी हुई, जिसमें चार लोगों की ऑफिशियल मौत की घोषणा भी की गई। तस्वीरें आप देखेंगे तो आज की जो तस्वीरें हैं वो बिल्कुल जुदा हैं। संभल शांत है, लेकिन जो म्युनिसिपल पार्टी की टीम है वो लगातार संभल में चारों तरफ जो पत्थर बिखरे हुए हैं उनको इकट्ठा करने का काम कर रही हैं। और फिलहाल ये Jama Masjid की तस्वीरें हैं, जो Jama Masjid के ऊपर पत्थर रखे हुए हैं उनको भी हटाने का काम जो म्युनिसिपल पार्टी है यहाँ की वो करते हुए दिखाई दे रही है। ये आप देख सकते हैं जितने भी ईंट पत्थर छत के ऊपर है इनको यहाँ से हटाया जा रहा है। और इसी तरह से पूरे संभल को अगर हम कहें तो साफ किया जा रहा है। गली गली के अंदर सड़कों पर जहां भी पत्थर रखे गए हैं उनको हटाने के दिशा निर्देश दिए गए हैं। आप देखेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा, ये पूरी ट्रैक्टर ट्रॉली इस समय अगर आप देखेंगे तो पत्थरों से पूरी तरह से भरी होगी और पूरे जगह से जहां जहां भी पत्थर पड़े हुए हैं उनको इकट्ठा करने का काम किया जा रहा है, क्योंकि कल जुम्मा है और अलर्ट है जुम्मे को लेकर। बाहर से भी फोर्स मंगाई गई है। और ये आप देख सकते हैं तस्वीरें, जो भी पत्थर बाहर सड़क पर रखे हुए हैं या कहीं दिखाई दे रहे हैं, म्युनिसिपल पार्टी की जो टीम है वो वहां पहुंचकर उनको ला रही है। ये छोटे-छोटे जो पत्थर आप देख रहे हैं ये वही पत्थर हैं जो पत्थरबाजी में इस्तेमाल किए गए थे। और ये देखिए, ये पत्थर काला है क्योंकि ये सड़क पर जिस समय आगजनी हुई थी उस समय ये वहीं पर पड़ा था और अब ये जो छत है इससे इसको नीचे फेंका जा रहा है और ट्रॉली में इकट्ठा कर इनको यहाँ से ले जाया जा रहा है। उसके पीछे की वजह यही है कि अगर दोबारा से भीड़ इकट्ठा होती है या हिंसक घटना होती है तो पत्थरों का इस्तेमाल ना हो, कम से कम पत्थर ना मिल पाए, जिस तरह से पत्थरबाजी देखने को मिली थी पुलिस प्रशासन की टीम के ऊपर। तो म्युनिसिपल पार्टी की टीम पूरे संभल के अंदर जो फिलहाल जो पत्थर हैं उनको इकट्ठा करती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें Shahi Jama Masjid की छत की हैं और ये सारे पत्थर Shahi Jama Masjid की जो छत है वहां से नीचे डाले जा रहे हैं, जो म्युनिसिपल पार्टी की जो टीम के लोग हैं वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहां-कहां से आपने पत्थर, पत्थर इकट्ठे किए हैं?
पत्थर मैदान में से इकट्ठे करें सब प्लाट में से और यहाँ से फेंक रहे हैं चबूतरे में से।
हाँ, हाँ, ये कौन से पत्थर हैं जो पत्थरबाजी के ऊपर दौरान ऊपर पहुंचे थे?
वही है सब।
वही पत्थर हैं ये। इनका साफ तौर पर कहना है पत्थरबाजी के दौरान जो पत्थर ऊपर पहुंचे थे वो पत्थर अब नीचे रखे जा रहे हैं, यानी डाले जा रहे हैं, उनको हटाया जा रहा है। मस्जिद की छत पर पहुंच गए थे। जो मैदान उसको भी साफ कर दिया गया है पूरी तरह से।
जी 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 सब बिल्कुल साफ कर दिया।
तो ये जो मैदान है आगे का वो भी मैं आपको दिखा दूं। Shahi Jama Masjid के सामने का ये जो मैदान ग्राउंड आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी पत्थर रखे हुए थे। उन पत्थरों को भी हटाने का काम जो म्युनिसिपल पार्टी की टीम है संभल की, उनके द्वारा किया जा रहा है। पत्थर देखिए कितनी बड़ी संख्या के अंदर पत्थर ऊपर फेंके गए थे या पत्थरबाजी यहाँ पर हुई थी। लगातार जो पत्थर हैं ऊपर से ट्रॉली के अंदर डाले जा रहे हैं और ये अपने आप उन सबूतों को बयां कर रहे हैं, वो निशान बयां कर रहे हैं जो 24 तारीख को संभल के अंदर जो उपद्रवी थे उनके द्वारा दिए गए। ये देखिए छोटे-छोटे पत्थर जिनसे पत्थरबाजी हुई, नौजवानों को आगे कर पुलिस प्रशासन की टीम पर पथराव किया गया। तो ये निशान अभी भी है Shahi Jama Masjid के ऊपर। और अब म्युनिसिपल पार्टी की टीम जुमे से एक दिन पहले भी तमाम गलियों का दौरा कर रही हैं। तमाम जो पत्थर बाहर सड़कों पर है या कहीं पर रखे हुए हैं उनको इकट्ठा करने का काम करती हुई दिखाई दे रही है, ताकि अगर हिंसा हो तो कम से कम पत्थरबाजी ना हो सके, उपद्रवियों को पत्थर ना मिल पाए। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State संभल।
तो संभल को सुलझाने की साजिश के पीछे कौन है, ये बड़ा सवाल है। हालांकि एक के बाद एक खुलासे यहां पर हो रहे हैं और जिनसे इस बात की तस्दीक तो हो चुकी है कि पूरे प्री प्लान तरीके से इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया गया है। यही वजह है कि लगातार जो पुलिस प्रशासन है वो दंगाइयों की धरपकड़ में जुटा है। अलग अलग जो पैतरे हैं वो यहाँ पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं ताकि जल्द से जल्द इन दंगाइयों को जो है पकड़ा जा सके। लेकिन देखिए कल फिर जुमे की नमाज है और उससे पहले किस तरह से यहाँ पर प्रशासन सतर्क नजर आ रहा है, क्योंकि एक बार फिर से ईंट पत्थर को यहाँ पर इकट्ठा किया गया है, यानी एक बार फिर से माहौल को खराब करने की कोशिश है। और ऐसे में जुमे की नमाज से पहले पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से सतर्क है, दोबारा इस तरह के हालात ना हो इसको लेकर जो है मुस्तैदी यहाँ पर बरती जा रही है। साथ ही साथ लोगों से भी शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की जा रही है। हालांकि कहा जा रहा है कि स्थिति थोड़ी सामान्य हुई है, लेकिन चुनौती अभी भी बरकरार है। कल जुमे की नमाज है, उससे पहले जो है पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से चाक चौबंद है। तो देखिए दो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर, आज की ये ताजा तरीन तस्वीर है जब जो है ईंट पत्थर यहाँ से इकट्ठा किए गए ताकि कोई भी ऐसी चीज़ जो संभल के माहौल को बिगाड़ सकती है, आपसी सौहार्द को बिगाड़ सकती है, वहाँ से उनको इकट्ठा कर यहाँ ले जाया गया है। क्योंकि अभी भी ये जानकारी सामने आई कि कुछ जगहों पर ईंट पत्थर को इकट्ठा करके जो है रखा गया था, जिन्हें यहाँ से प्रशासन ने हटाया है। दूसरी तस्वीर पुलिस की मुस्तैदी की, पुलिस की लोगों से अपील के दौरान की कि शांति व्यवस्था बनाए रखें। हिंसा जब भड़की थी, ये उस दौरान की तस्वीर भी आप देख रहे हैं। तो दोबारा इस तरह के हालात ना हो, इसको लेकर पुलिस तमाम जो तरीके से यहाँ पर मुस्तैदी बरतते हुए नजर आ रही है। दूसरी तरफ इस पूरे मामले पर सियासत भी हावी है। और देखिए एक और ताज़ा जानकारी यहां पर सामने आ रही है। कल जुमे की नमाज है, उससे पहले देखिए किस तरह से एहतियात बरती जा रही है। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि शाही मस्जिद के आसपास जितने भी नए जो सीसीटीवी कैमरे हैं वो यहां पर लगाए जा रहे हैं ताकि दोबारा इस तरह की स्थिति यहां पर ना उत्पन्न हो सके। हर एक संदिग्ध पर।
संभल में 24 तारीख को जो हिंसा हुई, उस हिंसा के अंदर तमाम सीसीटीवी कैमरे जो लगे हुए थे उनको तोड़ दिया, कुछ को आग के हवाले कर दिया गया। इस वक्त हम मौजूद हैं Shahi Jama Masjid के पीछे, जहां पर पत्थरबाजी हुई, पुलिस द्वारा लाठी किया गया, यहां तक कि गोलियां भी चली। दोबारा से कानून व्यवस्था कायम करने के लिए जगह-जगह पर सीसीटीवी कैमरे लगाने का काम अब किया जा रहा है। तस्वीरें आप देखेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं जो केबल है फिलहाल वो लगाई जा रही है और सीसीटीवी कैमरे जगह-जगह पॉइंट पर लगाए जा रहे हैं, खासतौर पर Shahi Jama Masjid के चारों तरफ, ताकि Shahi Jama Masjid को चारों तरफ से तीसरी आंख के अंदर कैद किया जा सके, उस पर निगरानी रखी जा सके। जो लोग सीसीटीवी कैमरे यहां पर लगा रहे हैं Shahi Jama Masjid के पास, उनसे बातचीत कर लेते हैं। भैया, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम धर्मवीर है भैया।
धर्मवीर जी, अब तक कितने कैमरे Shahi Jama Masjid के पास आपने लगा दिए हैं?
सात कैमरे।
सात कैमरे लगा दिए हैं। कितने और कैमरे अभी लगाने बाकी हैं?
तेरह कैमरे और लगने हैं।
तेरह और, टोटल बीस कैमरे लगाए जाएंगे।
जी।
कितने कैमरे जल गए थे या तोड़ दिए गए थे?
ये जल गए थे पाँच कैमरे।
पांच कैमरे। ये जो बीस कैमरे लगाने के लिए कहा गया है, ये किसकी तरफ से आपको कहा गया है? कितने पॉइंट आपको दिए गए हैं?
सरकार द्वारा पाँच पॉइंट बहुत दस पॉइंट दिए गए।
दस पॉइंट, जहां पर ये बीस कैमरे आप लगाएंगे। टोटल सात आप लगा चुके हैं, आज तेरह कैमरे और लगाएंगे।
जी जी। जी सर।
तो ये सारे के सारे जो पॉइंट हैं, क्या Shahi Jama Masjid के पीछे के इलाके के हैं या फ्रंट पर हैं?
फ्रंट पे भी हैं, पीछे के साइड भी है, चारों तरफ है।
यानी कि Shahi Jama Masjid के चारों तरफ निगरानी रखने के लिए जो कैमरे हैं वो लगाए जा रहे हैं।
जी जी।
तो आप देख सकते हैं Shahi Jama Masjid के चारों तरफ तीसरी आंख से निगरानी रखी जा सके, क्योंकि जो पहले सीसीटीवी कैमरे थे वो तोड़ दिए गए थे, लेकिन अब दोबारा से पॉइंट इनको बता दिए गए हैं और उन पॉइंट पर 20 कैमरे, सीसीटीवी कैमरे लगाए जा रहे हैं, जिनमें से 7 कैमरे लगा दिए गए हैं, 13 कैमरे आज लगा दिए जाएंगे। और कल जुम्मा है तो ऐसे में और भी ज़्यादा अलर्ट है, पुलिस फोर्स अलग से भी संभल के अंदर मंगवाई गई है। तो सीसीटीवी कैमरे से तीसरी आंख से निगरानी भी रखी जाएगी, पल पल की अपडेट कैमरों से ली जाएगी, ताकि अगर भीड़ इकट्ठा होने की कोशिश करती है तो पुलिस फोर्स पहले से ही अलर्ट हो जाए। लेकिन फिलहाल सीसीटीवी कैमरे लगाने का काम तेजी से किया जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State, संभल।
तो देखिए किस तरह से जुमे की नमाज से पहले यानी कल का जो दिन है बेहद चुनौतीपूर्ण रहने वाला है। वो ये कि 24 नवंबर को जब हिंसा भड़की थी उसके बाद जुमे का ये पहला जो मौका है वो होगा। ऐसे में दोबारा हालात ना बिगड़े और साथ ही साथ ऐसे संदिग्धों पर भी नजर रखी जा सके जो क्षति पहुंचाई गई थी सीसीटीवी को, उनको लगाया गया है। तो संभल हिंसा पर असदुद्दीन ओवैसी का भी बड़ा बयान सामने आया। पुलिस प्रशासन की कार्यशैली को लेकर सवाल जो है ओवैसी की तरफ से खड़े किए गए हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, तो पुलिस कर्मियों ने चलाई थी गोली, तो ओवैसी की तरफ से ये बड़ा आरोप यहां पर लगाया गया। तो इस पूरे मुद्दे पर सियासत हावी नजर आ रही है। क्या कुछ असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से कहा गया है संभल हिंसा को लेकर, सुनिए।
कैसा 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 फोटो लगाएंगे आप? राइट टू प्राइवेसी का जजमेंट है, right to privacy fundamental right है, किसकी फोटो लगा देंगे आप? क्या कोर्ट ने प्रूफ किया? कोर्ट में प्रूफ करिए आप। और सबसे पहले जब तक वो पुलिस ऑफिसर सीओ रहेगा, एसडीएम होगा, इंसाफ तो होगा नहीं। उन्हीं की मौजूदगी में सब तमाशे हुए, फायरिंग हुई, पांच लोगों की मौत हो गई, वहां पर मर्डर हो किया गया उन लोगों को। वीडियो दिख रहा है जो पुलिस वाले मार रहे हैं वो क्या था? फूल बरसा रहे थे, फूल बरसा रहे थे वो लोग। जो विजुअल्स हैं सारी दुनिया देख रही है, वो फूल बरसा रहे थे क्या? और आप उसको नया ट्विस्ट देते हैं हर थोड़े दिन को।